एग्जामिनर ने कैंडिडेट से पहला सवाल पूछते हैं, भारत में कोरोना मरीज सबसे पहले कहां मिला था? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर भारत में कोरोना मरीज सबसे पहले केरल में मिला था। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, भारत में सबसे पहले जनता कर्फ्यू कब लगा था? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर भारत में सबसे पहले जनता कर्फ्यू बाईस मार्च दो हज़ार बीस में लगा था। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, काजू का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर काजू का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, महात्मा गांधी जी की हत्या कब की गई थी? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर महात्मा गांधी जी की हत्या उन्नीस सौ अड़तालीस में की गई थी। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, स्वर्ण मंदिर भारत के किस शहर में स्थित है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर स्वर्ण मंदिर भारत के अमृतसर शहर में स्थित है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, अफगानिस्तान देश की राजधानी कहाँ है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर अफगानिस्तान देश की राजधानी काबुल में है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, भारत में ब्लू सिटी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर भारत में ब्लू सिटी शहर के नाम से जोधपुर शहर को जाना जाता है। यदि वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, किस भारतीय राज्य को मसाले का बगीचा कहा जाता है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर केरल भारतीय राज्य को मसालों का बगीचा कहा जाता है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, तरस खाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर तरस खाना मुहावरे का सही अर्थ दया करना होगा। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, आकाश की तारे तोड़ना मुहावरे का अर्थ क्या होगा?
कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर, आकाश के तारे तोड़ना मुहावरे का अर्थ होगा असंभव कार्य करना। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहां हुआ था? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन मुंबई में हुआ था। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछता है, महात्मा गांधी का चश्मा कौन से देश ने खरीदा था? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर, महात्मा गांधी का चश्मा अमेरिका देश ने खरीदा था। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, लूडो गेम का आविष्कार किस देश में हुआ था? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर, लूडो गेम का आविष्कार इंग्लैंड देश में हुआ था। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, कौन सी सब्जी खाने से बाल झड़ना बंद हो जाते हैं? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर, गाजर की सब्जी खाने से बाल झड़ना बंद हो जाते हैं। दोस्तों, यह सवाल आपके लिए है। आप बताइए कि महात्मा गांधी किस जाति के हैं? दोस्तों, इस सवाल का जवाब आप हमें कमेंट में बताना। हम देखना चाहते हैं कि कितने लोग इसका सही सही आंसर दे पाते हैं। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, हंजौ की नोट पर कितनी भाषा लिखी होती है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर, हंजौ की नोट पर सत्रह भाषाएं लिखी होती हैं। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, साबुन बनाने के लिए किस चीज का प्रयोग जाता है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर, साबुन बनाने के लिए कास्टिक सोडा का प्रयोग किया जाता है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, किस फल को फ्रिज में रखने से जहर बन जाता है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर, तरबूज फल को फ्रिज में रखने से जहर बन जाती है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, भारत के किस प्रधानमंत्री ने तीन शादियां किए थे? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर, भारत की मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री ने तीन शादियां किए थे। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, ड्रोन का आविष्कार किस देश में हुआ था?
कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर ड्रोन का आविष्कार ऑस्ट्रेलिया देश में हुआ था। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, हाथी का बच्चा कितने साल तक अपनी मां का दूध पीता है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर हाथी का बच्चा पांच साल तक अपनी मां का दूध पीता है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, अंधेरे में रखना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर अंधेरे में रखना मुहावरे का सही अर्थ है झूठ बोलना। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, कान खड़े होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर कान खड़े होना मुहावरे का सही अर्थ है चौंकना होना। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, अंतरिक्ष का शहर किसे कहा जाता है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर अंतरिक्ष का शहर बंगलौर को कहा जाता है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, ऐसा कौन सा ग्रह है जो रात को लाल दिखाई देता है? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर मंगल ग्रह है जो रात को लाल दिखाई देती है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं, मनुष्य के मृत्यु के बाद कान और नाक में रुई क्यों डालते हैं? कैंडिडेट थोड़ी देर सोचकर बताती है, सर मृत शरीर को नहलाकर उसके नाक और कान में रुई डाल दी जाती है। इसके पीछे वैज्ञानिक मान्यताएं हैं, जिसके अनुसार मृतक शरीर के अंदर कोई कीटाणु न जा सके, इसलिए नाक और कान को रुई से बंद कर दिया जाता है। इसके अलावा मृत शरीर के नाक से एक द्रव निकलता है, जिसे रोकने के लिए रुई का इस्तेमाल किया जाता है। वहीं दूसरा कारण धार्मिक ग्रंथों से जुड़ा है। हिंदू ग्रंथ गरुड़ पुराण के अनुसार मृत शरीर के खुले हुए हिस्सों में सोने के टुकड़ों को रखा जाता है, जिसे शरीर के नौ अंगों में रखा जाता है। सोने का टुकड़ा बहुत ही पवित्र होता है। इसे मृत शरीर पर रखने से शरीर की आत्मा को शांति मिलती है। नाक और कान के छेद बड़े होते हैं, उसमें रखा हुआ सोने का टुकड़ा गिर ना जाए, इसीलिए नाक और कान में रुई डाली जाती है।